असलाम में वालाइकुम, आज के आम्रा देख भो, why use F-flash? F-flash आम्रा क्या नो यूज करी? F-flash यूज करा कारना चे, while taking an input string with spaces, the buffer does not get cleared for the next input and considers the previous input for the same. To solve this problem, F-flash is used to clear the string or buffer. तारमा नेटादेके बोजा जाच्चे, जकन आम्रा string input इसाबे ग्रहन कोडी, तोकन बाफार बुस्ते पारना जे आतार पड़ोबोर्ती input टाकी, एवंग शेफ बेवे नाए, जे तार पूल बेर input टाई होच्चे, तार पड़ोबोर्ती input, तो एई टाइपर प्रब्लम गिलो सॉल्व करात जो आम्रा F-flash के यूज कोडी, तो आमार एकान एक टाइक प्रब्लम देवाद छे, एकान आमी आटा string input इसाबे निच्छी, येवं एकान दुई बार string इसाबे नियार कोथा, येवं दुई बार प्रिंट कोडार कोथा, तो आमी एकान एकान निच्छी F-flash टाके comment कोरे रिखाची, आम्रा एक पोदमी द आमार एक प्रब्लम दुई बार आउट प्रज प्रणा एकान आटा कोथा एक प्रब्लम कोफा आशे, येवं आबार input रहाल झेच! सत्याओ ओंडे कोटन दुई गानत आउं डुशे, येवें डों इवाद मिच्छी F-plash आटार…S-C-D-N नेयां, तो बार प्रेलम kuड़ आम गुस्ते बर्थे सी जए यह आप से पौड़ गुट्ती इंपुट की शेटा गुस्ते ना पारेज शे पौड़ आगेर इंपुट टके शे ग्रों कोड़ना है तो यह ताप इल प्रव्रम किल सफ परज़े ना अमड़ा है इस्टिए नित गे यूस कोई तो अच्के पुर्जम तरी थैंक्यो पर आजिए इस वीडियो अला आतज है